नमस्कार मैं साक्षी MNS न्यूज लाइव में आप सभी का स्वाधित करती हूँ आईए आज कुछ खास कबर देखते हैं बहुजन समझ पाईटी के बुंदिलखन ब्रबारी गयाचरन दिर्कर ने हमिर्पूर में आवचित एक कालिय करता बैटक मिकां की बहन जी ने समाजवादी पाईटी के साथ कर बंदन करके भारतीय जंता पाईटी और अन्य दलों की नीन पुड़ा दिया उन्होंने कहा कि देश में जल्द ही लोगसभा चुना होने वाला है इसको लेकर हमारी पाईटी के हमारी पाईटी ने समाजवादी साथ गड़बंदन किया है ऐसा करके हमने अन्य पाईटी की नीन पुड़ाई हुई है यूपी ही दय करता है कि देश में किसकी सरकार बनेगी इस गड़बंदन को जन जाहिर कामियाब बनाने के लिए बसपा और सर्पा के लोगों से अपिल करता हूँ कि आप अपने पुराने गिलेशिक में किनारे करके अपने इस लोगसवाशेत्रक के सभी उमेतरों को एतिहासिक जीद दिलाए उन्होंने कहा देश की आजादी के बाद पिजपी और कॉंग्रेस की सरकार के राज में जमकर रश्टा चालुआ किसान गरीब दलिद व अन्या पिछड़े वर्ग का सही से विकास नहीं हुआ जिससे दुखी होकर ही इनके ही दुख के लिए पार्टी बनानी पड़ी थी आज देश में किसान गरीद और पिछड़ा वर्ग के लोग सबसे ज्यादा दुखी है इसकी एक वज़़ गेंद्र सरकार है यहाँ वज़़ है कि अब आमचल्टा पिछड़ा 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 को सब्दा से हटाने का मन बना चुकी है इसकी एक बनेगी MP36 गड़ और राजस्तान में देखने को मिली पिछे भी को समझ लेना चाहिए कि जूले वादे और जूले बाजी से किसान वर दलित विरोधी सरकार की दाल जाबती तक गरने वाली नहीं है यहाँ वज़़ है कि कॉग्रेस की तीन गाज्यों में पर इस सरकार पर भी सवाल खड़े होने लगे है उन्होंने सबावे उपस्तित दोनों दलों कि जटबंदन के निताओं को कारियो करताव से अप्पिल की कि समय कम है इसलिए वे एक-एक गर्ण को मुल्यवान समझ कर बसपा के जनाव्याल को मद्बूत करने का काम शुरू कर दे बैटर में लोगसभा के उमिद्वार दिलिप सीथ सही चारों जनों के अध्यक्षब वो कारियो करता नेतागर्ण उपस्तित रहे आईए देखते हैं हमारे शेवकुमार शेवरी की खास कबर MLS News के लिए जीने की दोविद्षाण समय हैं भजोबा जीने की तोलविद्षाण समय है और वाणा जीने की खिर्वद्षाण समय' इस पांच मिद्षाण समय के लोवब चाल ने वाञीर को है इस रुप्षवार्चेतर के अंतरगत समी समाविष्ट पांचों मिलान समावी चित्रों की मंदाता मिल करके आदामी रुप्षवार्चेतर के तुनाओं अपना शान सथ चुनेंगी इसलिए आदामी रुप्षवार्चेतर के तुनाओं को भ्षाज दिया करके यह मेठाद बनाई के आने वादे पक्त में जहां पूरद परदेश में रस बंधन के साथी मिल करके अपने उम्मीर मार को जिताने में पूरी प्रशिष कहें महार्च हमिर प्रदुप्षवार्चेतर में भी स्वार्च वार्च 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 वार कर्षे तर्फी देर्टों गल्वों के मेता, गल्वों गल्वों के नायकर्टा बाल, शुद्धिन तक और समध चाथी मेल जुर्टाथी, जिताने में ज़तू और अहें भुड़ता निभारेका काम करेज़्, इशिए उते इशिए भुड़तिके कि वंजल समाज बाठी केड आने वाले वक्त की वक्त में आने वाले प्लोंपी को ध्याँ जिया गतार की, प्रते कोई बूद्वे श्यक्तर में यादर के घाता को मझूद करने का काम करेज़्, जो पर जो महितामने के कान तुछने तबों की, पिष्णी की मामने चलीदे, आप पर हेड ना करें, उने प्यार और लोहर्पर से जोड़ने का काम करें, आप साई राजनेतिक परिशत्यों के परशित, किस समय शक्तार उड़तल की बजे से देश के क्या हमनात, देश के रहने मादे हर तत्वे की लूप, चाहिए उकिशान हो, मश्रूम हो, गरीम हो, आजबासी हो, शिरूर राज आजबासी हो, अंशुचित ज़िदार्थी के हो, बोटी सी के हो, फोड़न के लोग, श्रूम समय शाज के लोग, इस समय श्रूम हो, इस वच्तार है, शाइभ लोगों को मिला जऻना कर के, इस देश की तश्वीर और कर्वीर को बदलने के लिग, प्रभणन के उन्मियर को अब भी अहें बोलकाने बारे करता है। फ्रक्त तो हुद ज्यादा नहीं है। वह मुश्किल महीडे सवा पगेडे में। मुश्किल से भगरी के लाजबी के आमाद के भगरी है। जाब यह सुचा जारी कोड़ा है। इसलिए वो फ्रक्त है हमारे पास। जामरी का इसेश भास और फगरी का में। यह हमारे पास लगारे एक महीडे दस्तित परते दितका वाक्त। इसे प्रक्त के एक एक सुचाई को मुड़ी वान समझ काथी ख़तोईन समाजपाथी को धराकर तक मजबू करने का काम करना। इसलिए प्रया गुरुदेवी जहां भी शेकतर की काईन्या भी कर जोड़ हो। समय रहते में फुरा करने का साम करें, मजबूफ करने का साम करें। नाओ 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 जातर के संसमाज की रुपों सिवली कर। मजबू समाजपाथी के जनादा को मजबूफ करने का साम करें। इननी परयाईयों को ध्यान रेकता है कि जो चरोपी शाम में आरें। थोड़े देश का इंतहान होड़े जा। देश का भाग में भाता अत्मात मताता कि देश की करणी और पतुनी को बड़न तक्वी तक्वी को बड़नने का पाल करें। मनस ने उस लाइप की ख़बर देखने के लिए मनस हिंदी आप प्ले स्टोर से आज व्लूट करें। और हमादे चानल को सब्स्प्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद करें।